हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग? आशा करते हैं आप सब लोग काफ़ी अच्छे होंगे और इसके पहले कि आपने हमारे tense के सारे वीडियोज को जरूर से देखा होगा। आज हमारा tense का ये फोर्थ लेक्चर है और ये जो फोर्थ लेक्चर है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है आप सभी बच्चों के लिए जो एसएससी का एग्ज़ाम देने वाले हैं। क्यों रहने वाला है इंपॉर्टेंट, सबसे पहले हम लोग आइए इसकी चर्चा करते हैं, क्योंकि आज हम लोग tense का वो सेक्शन डील करने जा रहे हैं, tense का हम लोग वो सेक्शन डील करने जा रहे हैं जिससे आपके एसएससी में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना होती है। जी हाँ, आप बिल्कुल सही सुन पा रहे हैं। tense टॉपिक यदि हम बात करें तो यदि आपके एसएससी एग्जाम में tense से क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो कुछ इंपॉर्टेंट सेक्शंस हैं tense के, उनसे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, उनकी जरा हम लोग चर्चा करते चले तो पहले नंबर पे आता है conditional sentense, दूसरे नंबर पे आता है फ्यूचर एंड डिफरेंट, तीसरे नंबर पे आता है पास्ट एंड डिफरेंट और चौथे नंबर पे आता है पास्ट परफेक्ट। ठीक है, तो आज का हमारा ये जो क्लास है ये शुरू होगा प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस से और फिर इसके बाद पास्ट एंड डिफरेंट होता हुआ ये आगे की तरफ चलेगा। ठीक है, तो आज के इस क्लास को अंत तक देखना बिल्कुल भी ना भूलें। इसके पहले tense के पार्ट वन से लेकर पार्ट थ्री तक के सफ़र में हम लोगों ने tense से रिलेटेड बहुत सारे इंपॉर्टेंट रूल्स एंड कॉन्सेप्ट को सीखा। ऐसे ऐसे रूल्स को हम लोगों ने सीखा और कॉन्सेप्ट को सीखा जिसको जानकर आप बिना रूल को रटे हुए भी आसानी से tense पर बेस्ड क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। tense और वॉइस में जो कंफ्यूजन रहता है आप सभी बच्चों को, आप उसको देखते के साथ ही आसानी से पहचान सकते हैं और आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो इन सबों की चर्चा हम लोगों ने tense के पिछले क्लासेस में की है। ठीक है, तो आइए आज के क्लास को हम लोग आगे की ओर बढ़ाते हैं। आज के क्लास को आगे की ओर बढ़ाने के पहले फ्रेंड्स, मैं अजीत कुमार आपके यूट्यूब चैनल Competition Community पे आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो आइए हम लोग शुरुआत करते हैं सबसे पहले प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस से। तो चलते हैं हम लोग स्लाइड की तरफ और देखना शुरू करते हैं कि क्या कुछ खास है हम लोगों के लिए। तो सबसे पहले हम लोग बेसिक से शुरुआत करते हैं। जैसा कि हम आपको पहले क्लास से बताते आ रहे हैं कि हम आपको बिल्कुल basic level से, बिल्कुल बॉटम से, बिल्कुल जीरो लेवल से लेके एडवांस लेवल तक ले चलेंगे, ताकि आपके एसएससी में पूछे जाने एक, पूछे जाने वाले एक भी क्वेश्चन आपसे गलत नहीं होने पाए। ठीक है, तो आइए सबसे पहले हम लोग चलते हैं स्ट्रक्चर की तरफ। देखिए, ये tense का वो स्ट्रक्चर है जिस पर बेस्ड ट्रांसलेशन और इस पे देखिए ये tense का वो स्ट्रक्चर है जिस पर बेस्ड क्वेश्चन और ट्रांसलेशन आप बचपन से बनाते आ रहे हैं। विशेष रूप से हिंदी मीडियम के बच्चे इसका यूज बचपन से करते आ रहे हैं। ठीक है, अब देखिए इसका यूज हम लोग कैसे करते हैं, तो इसके बारे में चर्चा हमने आपको पिछले क्लास में भी करी थी, यहाँ भी वही कॉन्सेप्ट है। सेंटेंस यदि पॉजिटिव हो, कैसा हो, सेंटेंस यदि पॉजिटिव हो तो हम लोग यूज करते हैं फर्स्ट वाले फॉर्मेट का। सेंटेंस यदि नेगेटिव हो, पेन का कलर हम यहाँ पे थोड़ा सा चेंज करते चलें, सेंटेंस यदि नेगेटिव हो, कैसा हो, नेगेटिव हो, तो हम लोग इस वाले फॉर्मेट का, सेकंड वाले फॉर्मेट का यूज करते हैं। सेंटेंस यदि सिंपली इंटरोगेटिव हो तो इस थर्ड वाले फॉर्मेट का यूज करेंगे। सेंटेंस यदि इंटरोगेटिव बट नेगेटिव हो तो इस फोर्थ वाले स्ट्रक्चर का यूज करते हैं। सेंटेंस यदि W H interrogative but positive हो तो इस फिफ्थ वाले स्ट्रक्चर का यूज करते हैं। सेंटेंस यदि W H interrogative but negative हो तो इस सिक्स्थ वाले स्ट्रक्चर का यूज हम लोग करते हैं। ठीक है, चलिए तो अब इन पर बेस्ड कुछ एग्जाम्पल होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए, क्यों नहीं होगा भाई। तो अब चलते हैं हम लोग इन पर बेस्ड कुछ एग्जाम्पल ये रहे आपके सामने, आप इन सा, सारे एग्जाम्पल्स को ध्यान से देखिए, आप चाहें तो इनको कॉपी में नोट डाउन भी कर सकते हैं। ठीक है, तो ये थे आपके बचपन के रूल्स एंड कॉन्सेप्ट पर बेस्ड कुछ एग्जाम्पल और उसके स्ट्रक्चर। अब हम लोग यहाँ से आगे बढ़ते हैं और हम आपको लेकर चलते हैं ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट की तरफ, क्योंकि अपने SSC exam में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो इन्हीं कॉन्सेप्ट एंड रूल्स पर बेस्ड होते हैं। तो सबसे पहले हम आपको बताते चलें कि यदि प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस से क्वेश्चन पूछे जाएंगे या पूछे जाते हैं या पूछे गए हैं तो वो किन किन कॉन्सेप्ट पर पूछे गए हैं और आगे भी इन्हीं कॉन्सेप्ट पर बेस्ड क्वेश्चन आपके एग्जाम में दिखाई पड़ेंगे। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि जब हम लोग इसके स्ट्रक्चर को पढ़ते हैं तो स्ट्रक्चर में हम लोगों को क्या देखने को मिलता है, तो सब्जेक्ट को तो आप भूल ही जाइए, वो तो रहेगा ही रहेगा। इसके साथ हम लोग यहाँ पे यूज करते हैं हैज़ हैव प्लस बिन, ठीक है, प्लस यहाँ पे यूज करते हैं वर्ब का fourth form that is I N G form, ठीक है। और इसके आगे हम लोगों को क्या देखने को मिलता है, तो इसके आगे हम लोगों को देखने को मिलता है सिंस और फॉर, किसके साथ, तो टाइम इंडिकेटिंग वर्ड के साथ। अब देखिए यहाँ पे ध्यान से समझने का प्रयास कीजिए, बिल्कुल ध्यान से आप यहाँ पे समझने का प्रयास करेंगे, अदरवाइज आपसे गलती होगी ही होगी। तो कैसे इसको ठीक करें ये जरा ध्यान दीजिए। आप देखिएगा ये फॉर्मेट, इसमें एरर पूछा जाएगा या नहीं तो फिर यहाँ पे एरर पूछा जाएगा। यानी कि किसी भी परफेक्ट कंटिन्यूअस के यदि हम बात करें, विशेष रूप से प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस और पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस की बात करें, तो आप देखिएगा कि या तो इस स्ट्रक्चर में एरर डाला जाता है या इस सिंस और फॉर वाले सेक्शन में एरर पूछा जाता है। और यदि ये दोनों ही सेक्शन सही है तो उस सेंटेंस में कहीं कोई ग्रामेटिकल एरर नहीं होगा। अब हम इसको थोड़ा सा और डिटेल में आपको फिर से रिवाइज करके समझाते चलें। हमने पिछले क्लास में अर्थात tense के थर्ड लेक्चर में बताया था कि किसी भी कंटिन्यूअस और परफेक्ट कंटिन्यूअस में कोई डिफरेंस नहीं होता सिवाय एक टाइम इंडिकेटिंग वर्ड के, चाहे वो प्रेजेंट का हो, चाहे वो पास्ट का हो, चाहे वो फ्यूचर का हो। ठीक है, इसको ठीक से समझिए, हम रिपीट कर रहे हैं। हम यदि आपसे कहते हैं कि मैं आपको पढ़ा रहा हूं, I am teaching you, sentence कहाँ पे है? प्रेजेंट कंटिन्यूअस में। अब जैसे ही इसी सेंटेंस में हम टाइम इंडिकेटिंग वर्ड का यूज कर दें, मैं आपको आधे घंटे से पढ़ा रहा हूं, जैसे ही टाइम इंडिकेटिंग वर्ड इस प्रेजेंट कंटिन्यूअस वाले सेंटेंस में इंक्लूड हुआ, यही सेंटेंस कहाँ चला गया? परफेक्ट कंटिन्यूअस में। बात समझ में आ रही है? अब देखिए तो इसमें हम लोग क्या फॉर्मेट यूज करते हैं, ये has have plus been plus verb का फोर्थ फॉर्म। कब? जब टाइम इंडिकेटिंग वर्ड गिवन रहेगा तब। अब पिछले क्लास में अर्थात tense के थर्ड लेक्चर में हमने आपको बताया था कि यहाँ पे एक और तरीके से प्रॉब्लम पूछा जाता है। कई बार आप देखेंगे सिंस फॉर का प्रयोग टाइम इंडिकेटिंग वर्ड के साथ दिखाई देगा और वो सेंटेंस कहाँ दिखता है आपको, तो आपको दिखाई देता है प्रेजेंट परफेक्ट में। वो पास्ट परफेक्ट में भी हो सकता है, वो फ्यूचर परफेक्ट में भी हो सकता है। ऐसा क्यों होता है? तो आप याद कीजिए, हमने आपको पिछले क्लास में पढ़ाया था tense के थर्ड लेक्चर में प्रेजेंट कंटिन्यूअस जब हम आपको पढ़ा रहे थे तो हमने आपको बताया था कि वर्ब दो प्रकार के होते हैं, dynamic verb and stative verb. ठीक है, तो जो स्टेटिव वर्ब होता है जिसमें हम लोगों ने पढ़ा था verb of perception, verb of feeling, verb of emotion, verb of sensation, verb of state of mind, verb of possession. बात समझ में आ रही है? अर्थात ऐसा कोई भी वर्ब जो आपके सेंस ऑर्गन को प्रभावित करता है, जो आपके सेंस ऑर्गन को प्रभावित करता है, आपके इमोशन से अटैच होता है, आपके मेंटल स्टेट से अटैच होता है, ऐसे किसी भी वर्ब में हम लोग आई एन जी लगाकर उसका प्रयोग किसी भी प्रकार के कंटिन्यूअस में नहीं करते। ये बात हमने आपको पिछले क्लास में बताई थी। और तब यदि सेंटेंस सिंपली किसी भी tense के अर्थात प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर तीनों में से किसी भी tense में सिंपली केवल कंटिन्यूअस में लिखा हुआ हो तो हम लोग उसको चेंज करते हैं इंडेफिनिट में। और यदि सेंटेंस लिखा हुआ हो परफेक्ट कंटिन्यूअस में तो चाहे उसमें सिंस फॉर लगा हो या नहीं लगा हो, टाइम इंडिकेटिंग वर्ड हो या नहीं हो, हम लोग उसको परफेक्ट कंटिन्यूअस से कहाँ चेंज कर देंगे, तो हम लोग चेंज करके लिखेंगे उसको परफेक्ट में। बात समझ में आ रही है? तो इन सभी का मिला जुला कॉन्सेप्ट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। और तो और इसमें सबसे ज़्यादा एरर यहाँ पे पूछा जाता है सिंस और फॉर वाले सेक्शन में। तो अब सिंस और फॉर में क्या डिफरेंस है, आइए इसको भी हम आपको समझाते चलें, इसका कॉन्सेप्ट भी हम आपका क्लियर करते चलें। देखिए, आपने बचपन से पढ़ा है कि सिंस का यूज़ हम लोग करते हैं पॉइंट ऑफ टाइम के साथ। किसके साथ यूज़ करते हैं? तो पॉइंट ऑफ टाइम के साथ यूज़ करते हैं, पॉइंट ऑफ टाइम के साथ यूज़ करते हैं। फिर इसके बाद आपने पढ़ा था कि फॉर का यूज़ हम लोग कहाँ करते हैं, तो फॉर का यूज़ हम लोग करते हैं पीरियड ऑफ टाइम के साथ। ठीक है, पीरियड ऑफ टाइम के साथ।
अब आपको ये समझ में नहीं आता कि ठीक है पीरियड ऑफ टाइम मतलब कोई लंबा टाइम हो, जैसे छः महीने से, दो साल से, पाँच साल से, दो घंटे से वगैरह वगैरह, इस, इस तरीके से आप समझते हैं। अब पॉइंट ऑफ टाइम को आप कैसे समझते हैं? जैसे चार बजे से, रात के ढाई बजे से, साढ़े तीन बजे से, आधी रात से वगैरह वगैरह, सुबह से, दोपहर से, जनवरी से, फरवरी से वगैरह वगैरह। अब आपको यहाँ पे एक जगह पे जाके कंफ्यूजन क्रिएट होता है। क्या कंफ्यूजन क्रिएट होता है भाई? तो आप देखेंगे कभी-कभी आपको लिखा हुआ मिलता है चाइल्डहुड। अब चाइल्डहुड क्या है भाई? तो ये तो पीरियड ऑफ टाइम है। इसके साथ क्या लगा होता है? तो इसके साथ हम लोग लगाते हैं सिंस। अब यहाँ पे सिंस में आपको गलती क्यों होती है, कंफ्यूजन क्यों होता है, इसको अब आप जरा ठीक से समझते चलें। अब हम आपको यहाँ पे लेके चलते हैं सिंस के डायरेक्शन में। अब सिंस में देखिए आपको ये जो कंफ्यूजन होता है क्यों होता है और इसको कैसे ठीक करेंगे, इसको अभी के अभी हम लोग हमेशा और हमेशा के लिए क्लियर करते हैं। देखिए क्या है, सिंस का यूज हम लोग करते हैं प्रॉपर नाउन के साथ। किसके साथ? प्रॉपर नाउन के साथ। किसके साथ? प्रॉपर नाउन के साथ। बट ये प्रॉपर नाउन कैसा होना चाहिए? तो टाइम इंडिकेटिंग होना चाहिए। ये कोई भी टाइम इंडिकेटिंग वर्ड हो लेकिन वो प्रॉपर नाउन हो तो उसके साथ हम लोग यूज करेंगे सिंस, अदरवाइज हम लोग यूज करेंगे फॉर। अब प्रॉपर क्या होता है भाई? जो डिफिनिट है, सर्टेन है, स्पेसिफिक है, उसी को हम लोग कहते हैं प्रॉपर। क्या कहते हैं? प्रॉपर कहते हैं। ठीक है, बात समझ में आ रही है। जैसे अब आपके मन में ख्याल आता है कि सर तो ये चाइल्डहुड को आपने कैसे प्रॉपर बना दिया? भाई आप याद कीजिए, इंसान का जो एज होता है, इंसान का जो लाइफ होता है, जो जीवन होता है, पूरा का पूरा इंसान का जो जीवन होता है, उसको हम लोग कई स्टेज में बांटते हैं। जैसे एक शिशु अवस्था होता है, ठीक है, उसके बाद बच्चा थोड़ा और बड़ा होता है, फिर युवा बनता है, फिर बूढ़ा होता है। बात समझ में आ रही है? तो उसी में से एक अवस्था यह है आपका चाइल्डहुड। तो ऐसे किसी भी स्टेज को एक प्रॉपर नाम दिया गया, डिफिनेट नाम दिया गया। ये क्या है भाई? तो वृद्धावस्था है, ये बाल्यावस्था है, ये युवावस्था है, ये किशोरावस्था है, टीनेज। बात समझ में आ रही है? तो इस कारण से ये क्या हो गया? ये हो गया प्रॉपर नाउन। बात समझ में आ रही है? अब कुछ और कंफ्यूजन हम आपको सिंस फॉर का समझाते चलें और इसके माध्यम से आपके जितने कंफ्यूजन है सबको हम दूर करते चलें। देखिए सिंस और फॉर का यूज कैसे कैसे होता है, तो ये डे के साथ भी होता है, ठीक है। अब डे में कैसे कंफ्यूजन होता है, कैसे हम समझे कि सिंस लगा। जैसे डे में लिखा हो यहाँ पे मंडे, तो मंडे लिखा होगा तो ये हो गया प्रॉपर नाउन, प्रॉपर हो गया, लगाएंगे सिंस। अदरवाइज यदि लिखा हो two days, two days, four days, some days वगैरह वगैरह। अब ये दिन कौन सा पता चला नहीं, कॉमन नाउन हो गया। कॉमन नाउन हो गया तो उसके साथ क्या लगाएंगे? इसके साथ लगाएंगे फॉर, इसके साथ लगाएंगे सिंस। ये बात समझ में आ रही है, हाँ या ना? क्लियर है? तो आपको इस तरीके से एनालाइज करके देख लेना है। जैसे मंथ हो तो कोई भी महीना का नाम लिखा हो, जैसे यहाँ पे लिखा हो मान लीजिए जनवरी, तो जनवरी क्या है? प्रॉपर नाउन, लेगा सेंस। लेकिन लिखा हो महीना, month, M O N T H, वो सिंगुलर हो या प्लूरल हो, तो उसके साथ क्या लगाएंगे? फॉर लगाएंगे। कोई <coughs> <coughs> किसी निश्चित घटना की बात की गई हो, जैसे जब से मेरा एक्सीडेंट हुआ मेरे पैर में दर्द रहता है, ठीक है। अब आप देखिए पैर में दर्द कब से रहता है, जब से एक्सीडेंट हुआ। तो एक्सीडेंट मान लीजिए बहुत सारे हुए होंगे, ठीक है, कभी छत से कूद गए, कभी सीढ़ी से कूद गए, ठीक है, कभी साइकिल से कूद गए, कभी कार से कूद गए, वगैरह वगैरह, ऐसा होता रहता है इंसान के साथ। तो आपके लाइफ में बहुत सारे बहुत तरह के एक्सीडेंट होते रहते हैं, लेकिन ये वो एक्सीडेंट है जो आपको बार बार रिमाइंड करवाता है, ठीक है। तो ऐसे सारे इंसिडेंट के साथ, ऐसी सारी घटनाओं के साथ हम लोग क्या यूज़ करेंगे, सिंस का यूज़ करेंगे। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? चलिए, तो जो डिफिनिट होगा, सर्टेन होगा, स्पेसिफिक होगा, उसके साथ सिंस, अदरवाइज फॉर। क्लियर? चलिए अब चलते हैं हम लोग क्वेश्चन की तरफ। अब हम लोग यहाँ से आगे बढ़ते हैं, सीधा चलते हैं स्लाइड पे और कुछ क्वेश्चन को लगाना शुरू करते हैं। तो ये देखिए, सबसे पहले आपके SSC CHSL 2019 में पूछा गया क्वेश्चन, ये 19 का वही क्वेश्चन है जो 20 में कंडक्ट हुआ था, ठीक है। चलिए तो अब इसको जरा हम लोग यहाँ पे सॉल्व करते चले। यहाँ देखिए लिखा हुआ है सिंस मोर देन 16 ईयर्स। अब ये बताइए कि 16 से ज़्यादा वर्ष, अब देखिए यहाँ पे ईयर का नाम लिखा है क्या? ईयर का नाम यदि लिखा होता 1947 से, 1937 से, 1881 से, अठारह से, तो ये क्या हो जाता, प्रॉपर हो जाता। अभी ये क्या है, कॉमन नाउन है। कॉमन है तो क्या लेगा, फॉर लेगा, ठीक है। अब यहाँ देखिए जो सिंस है, सिंस की जगह हमें क्या यूज करना चाहिए, तो हमें यूज करना चाहिए फॉर, बाकी सभी चीज़ें सेम रहेगी। आइए आंसर को डिस्कस करें। देखिए फ्रॉम होगा नहीं, बाई होगा नहीं, एक ही आंसर है फॉर, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बना, ऑप्शन नंबर बी बना। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग। इस कॉन्सेप्ट को आप याद रखिएगा और जैसा हमने बताया ठीक उसी पैटर्न पे, ठीक उतने ही कॉन्सेप्ट पर बेस्ड आपके एसएससी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं और आगे भी पूछे जाएंगे। उससे बाहर एक भी क्वेश्चन आपको देखने को नहीं मिलने वाला, ठीक है। चलिए तो यहाँ आते हैं अगले क्वेश्चन में चलते हैं हम लोग। Suresh has only been working. अब यहाँ देखिए Suresh has only been working. अब यहाँ देखिए आपको कंफ्यूज करने का एक तगड़ा जुगाड़ कर दिया गया। अब यदि हैज हैव होता है, इसके साथ बिन होता, वर्किंग होता, तो आपको बात समझ में आती है। हियर यहाँ पे काम कर रहा है, कब से काम कर रहा है, सिंस वन मंथ। अब देखिए एक महीने से, ये मंथ क्या है, कॉमन नाउन, कॉमन नाउन है तो क्या लेगा, सिंस या फॉर लेगा, फॉर। अब आ जाइए आप ऑप्शन ढूंढ लीजिए। अच्छा इस क्वेश्चन में आपको बताना था कि इसका करेक्ट आंसर कौन सा है, तो यहाँ आंसर क्या है, फॉर। इसमें क्या है, फ्रॉम होगा नहीं, नो सब्स्टिट्यूशन होगा नहीं। क्यों नहीं होगा, क्योंकि ये जो पार्ट गिवन है ये ऑलरेडी रॉन्ग है। और यहाँ देखिए फिर से लगा दिया गया सेंस, ये भी गलत है। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या बना, हमारा आंसर बना ऑप्शन नंबर बी।
सॉरी यहाँ पे सी लिखा हुआ है, ये होगा बी, ये सेकंड वाला ऑप्शन होगा बी, ये होगा सी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग। तो इसी तरीके से आपने देखा कि हमने अभी अभी जैसा आपको बताया, ठीक इसी तरीके से इसी पैटर्न पे बेस्ड आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं। अब इस क्वेश्चन का आंसर आप करेंगे, चलिए शुरू करते हैं। Over the past 20 years, there has been a constant decline in the variety of vegetables that we eat because the native varieties are no longer available. अब देखिए हैज बीन क्या हो सकता है इसका आंसर, चलिए देखते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पे चर्चा की गई, टाइम स्पैन आपको दे दिया गया, एक समय दे दिया गया, इतने समय से लगातार, कांस्टेंट का मतलब लगातार, डिक्लाइन मतलब गिरावट हो रहा है किस चीज़ में, द वेराइटी ऑफ वेजिटेबल्स में, जो वेजिटेबल्स के वेराइटीज़ हैं, प्रकार हैं, उनमें गिरावट हो रहा है। वी इट जो हम लोग खाते हैं, because the native varieties are no longer available, क्योंकि जो नेटिव वेराइटीज़ थे वो सब अब अवेलेबल नहीं रहे, अब वो सब धीरे धीरे गायब हो गए, विलुप्त हो गए। ठीक है, तो इस तरीके से जो, अ, वेजिटेबल्स के वेराइटीज़ थे वो लगातार कम हो रहे हैं। तो आप याद कीजिए हमने आपको tense के थर्ड लेक्चर में बताया था कि यदि कोई भी काम कभी भी किसी भी समय में शुरू होकर लगातार बिना रुके किसी लंबे समय तक चलता रहा हो, तो ऐसी बात को बताने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं किसका, तो बिन का यूज़ करते हैं। ठीक है, अब देखिए इसमें कोई स्पेसिफिक नहीं बताया गया कि कब से शुरू होके कब तक चल रहा है, तो ऐसी बात को बताने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं परफेक्ट tense का, न कि परफेक्ट कंटिन्यूअस का। अब देखिए यहाँ पे हैज़ हैव का यूज़ किया गया है, हैज़ हैव के साथ ये वर्ब का थर्ड फॉर्म है, यानी कि ये परफेक्ट में है। अब देखिए इस क्वेश्चन को जानबूझ के हमने यहाँ पे रखा है, हम चाहते इसको परफेक्ट में रख सकते थे लेकिन हमने नहीं रखा, क्योंकि यहाँ पे जैसे ही आपको ट्वेंटी ईयर्स दिखाई देता है यहाँ से लेके, और इसको जब आप पढ़ते हैं तो आपके मन में ख्याल आता है कि अच्छा ये तो रहेगा परफेक्ट कंटिन्यूअस में, जबकि इसको रखना है परफेक्ट में। ठीक है, चलिए अब आ जाइए, तो ये जो पार्ट है ये ऑलरेडी करेक्ट है। अब आ जाइए जरा ऑप्शन भी देख लें, इज बिंग ये होगा नहीं, वॉज बिन ये भी नहीं होता है, हैड बिन ये होता कब, जब सिर्फ और सिर्फ सेंटेंस होता पास्ट में। अब जरा ध्यान दीजिए, यहाँ पे ये it present में, ये आर प्रेजेंट में, चूंकि चर्चा हो रही है प्रेजेंट की या मैक्सिमम नंबर ऑफ जो वर्ब्स हैं उनकी अधिकता है, या जितने भी वर्ब हैं उनमें से मैक्सिमम किसमें, प्रेजेंट में, तो हम इसको भी कहाँ रखेंगे, प्रेजेंट में रखेंगे। ठीक है, तो इसलिए हैड का यूज हम लोग नहीं करेंगे। हमारा आंसर क्या बनेगा, नो इंप्रूवमेंट या नो सब्स्टिट्यूशन या नो करेक्शन रिक्वायर्ड। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब यहाँ से ऐसे ढेर सारे क्वेश्चन आप बना सकते हैं। ये आपको एक क्वेश्चन दिखाई दे रहा है, इसका आंसर आप कहाँ कर लेंगे, तो इसका आंसर आप कर लेंगे हमारे कमेंट बॉक्स में। देखिए I wrote a novel for the last two years. देखिए पिछले दो साल से लिख रहे हैं, पिछले दो साल से ये लिखने का काम कर रहे हैं। अब देखिए तो यहाँ पे रोट का यूज़ नहीं करेंगे हम लोग, क्या यूज़ करेंगे, had been, sorry have been writing, क्योंकि देखिए आगे इस लगा हुआ है, क्लू दे रहा है कि आपको किसमें रखना है, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में रखना है, ठीक है। तो इसका आंसर आप करेंगे कहाँ पे, कमेंट बॉक्स में। हालांकि सारे क्लू हमने आपको बता दिए, अब इसके आगे हम कोई क्लू आपको देने नहीं जा रहे हैं। ये सारे वही क्वेश्चन हैं जिसका आंसर आप करेंगे कमेंट बॉक्स में। यहाँ भी आप देख पा रहे हैं क्वेश्चन में कहाँ पे एरर है, तो ये देखिए ये हैव बीन प्लस, ये देखिए आपको यहाँ क्या दिखाई दे रहा है, हैव बीन प्लस वर्ब का फोर्थ फॉर्म, इसमें कोई एरर है नहीं, इस वाले सेक्शन में एरर है। तो आंसर आप करते रहेंगे कहाँ पे, कमेंट बॉक्स में, ठीक है। चलिए अब इसके बाद हम लोग चलेंगे, यह हम आपको लेकर चलना चाहेंगे पास्ट एंड डिफरेंट में। कहाँ पे, पास्ट एंड डिफरेंट में। तो ये बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो आपको दिखाई दे रहे हैं, जो पूछे जा चुके हैं आपके प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस से, ठीक है। चलिए अब हम लोग शुरुआत करते हैं पास्ट एंड डिफरेंट की। सबसे पहले पास्ट, पास्ट का मतलब क्या होता है, जो बीत गया, ठीक है। तो उनको जानने के पहले या इन पास्ट एंड डिफरेंट पर बेस्ड जितने भी रूल्स एंड कॉन्सेप्ट हैं उसकी चर्चा हम करें, उसके पहले हम चाहेंगे कि आप इस स्ट्रक्चर को ज़रूर से नोट डाउन करें, ठीक है, ताकि आप में से किसी को यदि स्ट्रक्चर में प्रॉब्लम हो, tense में प्रॉब्लम हो, तो आप इसको आसानी से कवर कर पाएँ, ठीक है। इसके बारे में आपको ट्रांसलेशन में बताया गया था कि यदि किसी सेंटेंस के लास्ट में क्या लगा हो भाई, तो आ लगा हो, आ की मात्रा लगी हो, ठीक है, ई लगा हो, ए लगा हो, या लगा हो, ठीक है, इस टाइप के लगे हों, या ये ई, इस टाइप की चीज़ें लगी हो, ठीक है। तो इसको हम लोग किसमें रखते थे, पास्ट एंड डिफरेंट में रखते थे। कहाँ रखते थे हम लोग, तो हम लोग इसको रखते थे पास्ट एंड डिफरेंट में, ठीक है। तो ऐसी बहुत सारी बातें हैं जो आप बचपन से जानते हैं, अब इसको हम रिपीट यहाँ पे करना नहीं चाहेंगे। अब हम आपको जल्दी जल्दी बताते थे, बताते चले कि इस फॉर्मेट का हम लोग कब यूज़ करते हैं। तो पहले वाले स्ट्रक्चर का यूज़ हम लोग कब करते हैं, जब सेंटेंस पॉजिटिव हो, सेंटेंस यदि नेगेटिव हो। तो देखिए पास्ट एंड डिफरेंट में यहाँ पे आपको डेट दिखाई दे रहा है। यही अंतर है प्रेजेंट एंड डिफरेंट और पास्ट एंड डिफरेंट में, दोनों ही यूनिवर्सल ट्रूथ को नहीं बताता। यूनिवर्सल ट्रूथ को बताने के लिए सिर्फ और सिर्फ प्रेजेंट एंड डिफरेंट का यूज होता है। बाकी सभी प्रकार की बातों को बताने के लिए पास्ट एंड डिफरेंट का यूज भी हम लोग करते हैं। यदि बात पास्ट के संदर्भ में की जाए तो पास्ट एंड डिफरेंट और प्रेजेंट के संदर्भ में की जाए तो प्रेजेंट एंड डिफरेंट, ठीक है। बात समझ में आ रही है।
<clears throat> तो आप इसको याद रखेंगे, हमने आपको पहले से बता रखा है। Do does के साथ हम लोग लगाते हैं वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, did के साथ लगाते हैं वर्ब का first form, has have had के साथ या हैविंग के साथ भी हम लोग यूज करते हैं वर्ब का थर्ड फॉर्म। ठीक है, बात समझ में आ रही है। और टू के साथ वर्ब का first form, B E B के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म। ठीक है, चलिए, तो इसका यूज हम लोग कब करेंगे? जब सेंटेंस होगा इंटेरोगेटिव। इसका यूज हम लोग फोर्थ वाले स्ट्रक्चर का यूज कब करेंगे? जब सेंटेंस होगा इंटेरोगेटिव बट नेगेटिव। फिफ्थ वाले पांचवें स्ट्रक्चर का यूज हम लोग कब करेंगे? जब सेंटेंस होगा इंटेरोगेटिव डब्ल्यू एच इंटेरोगेटिव। और इस लास्ट वाले छठे फॉर्मेट का यूज हम लोग कब करेंगे? जब sentence W H interrogative but negative होगा। ठीक है, पास्ट एंड डिफरेंट में। अब आइए इन सारे, अ, स्ट्रक्चर पे बेस्ड कुछ एग्जाम्पल हम आपको दिखाते चले। तो ये कुछ एग्जाम्पल रहे, आप इनको नोट कर सकते हैं। He hustled the door, I did not reject it. तो ये कुछ स्ट्रक्चर पे बेस्ड एग्जाम्पल्स हैं। ठीक है, अब देखिए इनमें पास्ट एंड डिफरेंट से कैसे कैसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब इसके लिए हम आपको लेकर चलते हैं ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट की तरफ। देखिए इनका ग्रामर का कॉन्सेप्ट क्या है, सबसे पहले अब आइए हम लोग इसकी थोड़ी चर्चा करते चलें। तो इनका ग्रामर का कॉन्सेप्ट क्या है? इनका ग्रामर कहता है कि यदि किसी भी सेंटेंस में, यदि किसी भी सेंटेंस में कोई भी पास्ट इंडिकेटिंग वर्ड लगा हो, past indicating word means example के तौर पे last, past, ago, yesterday, yesterday, previous day, previous day, etcetera. ऐसे यदि कोई भी पास्ट इंडिकेटिंग वर्ड किसी भी सेंटेंस में आपको दिखाई पड़े तो हम लोग उस सेंटेंस को रखेंगे पास्ट एंड डिफरेंट में। और पास्ट एंड डिफरेंट का सीधा मतलब होता है वर्ब का सेकंड फॉर्म। पास्ट एंड डिफरेंट का मतलब आप याद रखिए वर्ब का सेकंड फॉर्म। और यदि इंटरोगेटिव हो, नेगेटिव हो, तो उसमें आपको दिखाई देगा डिड के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। तो या तो ये फॉर्मेट या तो ये फॉर्मेट। अब आपको हम यहाँ पे थोड़ा सा कॉम्परेटिव स्टडी करके दिखाते चले, समझाते चले, बताते चले। किसमें भाई? तो प्रेजेंट एंड डिफरेंट के साथ पास्ट एंड डिफरेंट का। देखिए प्रेजेंट एंड डिफरेंट में हम लोगों ने पढ़ा था do does. Do does के साथ क्या आता है? वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। ये कहाँ पे? ये प्रेजेंट एंड डिफरेंट में, प्रेजेंट एंड डिफरेंट में। और अभी अभी हम लोगों ने क्या पढ़ा? डिड के साथ यूज करते हैं वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। कहाँ पे? तो इसका यूज करते हैं हम लोग पास्ट एंड डिफरेंट में, पास्ट एंड डिफरेंट में। ठीक है, और प्रेजेंट एंड डिफरेंट में यदि सेंटेंस अफर्मेटिव हो, पॉजिटिव हो, तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आएगा या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म आएगा। इसमें ऑलवेज सबों के साथ क्या आएगा? वर्ब का सेकंड फॉर्म आएगा। ये भी नेचर और हैबिट बताता है, ये भी नेचर या हैबिट बताता है, और ये भी नेचर या हैबिट बताता है, ये भी नेचर और हैबिट बताता है। फिर दोनों में अंतर क्या है सर? अब आप में से बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे और उनके मन में एक क्वेश्चन उठेगा। क्या क्वेश्चन आएगा भाई? सर तो गजब पढ़ाते हैं भाई, कंफ्यूज किए जा रहे हैं, इसमें भी नेचर हैबिट बता रहे हैं, इसमें भी नेचर हैबिट बता रहे हैं। सर अब आप ही बताइए दोनों में हम कैसे अंतर स्पष्ट करें कि कब नेचर हैबिट बताने के लिए हम यूज़ करेंगे प्रेजेंट इंडिफरेंट का और कब नेचर और हैबिट को बताने के लिए हम यूज़ करेंगे पास्ट इंडिफरेंट का। ठीक है, देखिए ऐसा कोई भी नेचर या हैबिट, ऐसा कोई भी नेचर या हैबिट जो पहले था या नहीं हमें पता नहीं हो, पहले था भी हमें इससे कोई दिक्कत नहीं है, अभी है या नहीं, प्रेजेंट टाइम में अगर है तो हम लोग उसको रखेंगे प्रेजेंट इंडिफरेंट में। और कोई भी ऐसा नेचर या हैबिट जो पहले था अब नहीं है, जो पहले था अब नहीं है, उसको बताने के लिए हम लोग यूज करेंगे पास्ट इंडिफरेंट। क्या? पास्ट इंडिफिनिट। ठीक है, जैसे मोनार्की इंडिया में पहले था अब नहीं है, विक्रमादित्य इंडिया में पहले थे अब नहीं है, लेकिन डेमोक्रेसी इंडिया में अभी भी है, डेमोक्रेसी इंडिया में अभी है। डेमोक्रेसी में हम सबों को बोलने की आज़ादी होती है, कुछ भी बोल दीजिए आप, नहीं देश के फेवर में देश के अगेंस्ट में। और इंडिया में ऐसे भी एक कॉन्सेप्ट काम करता है। क्या कॉन्सेप्ट काम करता है? किसी को हाईलाइट होना हो, हमको आपको किसी को भी, यदि आपको बहुत हाईलाइट होना है, आप चाहते हैं कि रातों रात आप हाईलाइट हो जाएं, पूरे देश के लोग आपको जाने पहचाने, तो या तो आप किसी धर्म के खिलाफ बोल दीजिए या देश के खिलाफ बोल दीजिए या किसी बहुत फेमस पर्सन के खिलाफ बहुत उल्टा सीधा बोल दीजिए, आप रातों रात हाईलाइट हो जाएंगे। ठीक है, इंडिया में ये कॉमन प्रॉब्लम है, चलता है, कॉमन कॉन्सेप्ट है। तो ऐसी चीज़ें पहले भी थी अभी भी है, ठीक है, पचास साल पहले भी थी अभी भी है। तो ऐसा अगर कुछ करना है तो प्रेजेंट इंडिफिनिट, ठीक है। लेकिन मोनार्की राजतंत्र पहले था अब नहीं है, उसको बताना हो तो इधर पास्ट इंडिफिनिट। ठीक है, जैसे मिस्टर संजय दत्त का नाम आपने सुना होगा, बॉलीवुड के हीरो, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो वो पहले बहुत बड़े स्मोकर हुआ करते थे, ठीक है, स्मोकिंग, तो पहले स्मोकिंग करते थे अब नहीं करते, अब नॉनवेज भी नहीं खाते। मिस्टर अमिताभ बच्चन, आपने नाम सुना होगा, पहले बहुत बड़े स्मोकर थे लाइक मिस्टर शाहरुख खान, ठीक है, अब नॉनवेज भी नहीं खाते, ठीक है। तो यदि ऐसी बात बतानी हो तो कहाँ रहेगा इसमें। लेकिन मिस्टर शाहरुख खान पहले भी सिगरेट पीते थे, चेन स्मोकर पहले भी थे, अभी भी हैं, तो कहाँ पे? यहाँ पे प्रेजेंट एंड डिफरेंट में बात समझ में आ रही है। तो यदि किसी भी सेंटेंस में always ever never, always ever never everyday, ठीक है, regularly habitually occasionally seldom rarely barely etcetera कुछ भी लगा हुआ हो, बट वो यदि पास्ट के नेचर या हैबिट को एक्सप्लेन करे तो यहाँ पे रखेंगे, और प्रेजेंट के नेचर या हैबिट को एक्सप्लेन करे तो यहाँ पे रखेंगे।
यही दोनों सिमिलरिटी और यही दोनों डिफरेंस होता है किसी भी इंडिफिनिट में। बात समझ में आई? विशेष रूप से प्रेजेंट इंडिफिनिट और पास्ट इंडिफिनिट में। क्लियर? चलिए तो अब देखें इसके बाद कि और किस किस कॉन्सेप्ट पर बेस्ड आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहला कॉन्सेप्ट ये हो गया। दूसरा कॉन्सेप्ट क्या है ये आप देखिए। दूसरा कॉन्सेप्ट कहता है कि यदि किसी भी सेंटेंस में, जैसे मान लीजिए कोई भी बड़ा सा ऐसे सेंटेंस हो, ठीक है, तो इसमें दो तीन क्लॉज या दो तीन सेंटेंस, छोटे छोटे सेंटेंस मिलकर एक बड़ा सा सेंटेंस फ्रेम किया गया हो, बनाया गया हो, लिखा गया हो, तो यदि किसी भी सेंटेंस का जो पहला वर्ब है, जो पहला वर्ब है, हम हिंदी में यहाँ लिख रहे हैं पहला वर्ब, ठीक है, यदि किसी भी सेंटेंस का पहला वर्ब पास्ट में हो, किसमें हो? पास्ट में हो, किसमें हो? पहला वर्ब पास्ट में हो। किसी भी सेंटेंस का पहला वर्ब यदि पास्ट में हो तो इसके बाद अब इधर जितने भी वर्ब आएंगे, जितने भी वर्ब आएंगे सब लिखे जाएंगे किसमें? पास्ट में। किसमें लिखे जाएंगे? पास्ट में लिखे जाएंगे। ठीक है, किसी भी सेंटेंस का पहला वर्ब यदि पास्ट में हो तो उसके बाद आने वाले सारे वर्ब किसमें रहेंगे? पास्ट में रहेंगे। ठीक है, एक और कॉन्सेप्ट है जो आपके पास्ट एंड डिफरेंट में पूछा जाता है। अगला कॉन्सेप्ट क्या है भाई, देखिए अगला कॉन्सेप्ट है, यहाँ पे आपको इट इज टाइम मिले, इट इज टाइम मिले, इट इज हाई टाइम मिले, इट इज वेरी टाइम मिले, इट इज अबाउट टाइम मिले, हमें इससे कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे इट इज टाइम होना चाहिए, टाइम और इज के बीच में यहाँ पे हाई लग जाए, ठीक है, वेरी लग जाए, ठीक है, हमें इससे कोई मतलब नहीं, अबाउट लग जाए, हमें इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये हिडन है, हमें इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये हो भी सकता है यहाँ पे, नहीं भी हो सकता है, तो हमें इससे कोई मतलब नहीं है। हमारा प्राइम फोकस कहाँ पे रहेगा, तो हमारा प्राइम फोकस का पार्ट होगा ये। ठीक है, अब प्राइम फोकस के बाद हम लोग क्या करेंगे, तो इसके बाद अब इधर जो भी वर्ब आएगा, क्लॉज आएगा, सेंटेंस आएगा, कुछ भी आएगा, क्लॉज होगा उसमें भी वर्ब होगा, सेंटेंस होगा उसमें भी कोई ना कोई वर्ब होगा। तो यहाँ पे अब जो भी वर्ब आएगा इसका जो फॉर्म होगा वो रहेगा सेकंड फॉर्म, अर्थात यहाँ जो भी वर्ब आएगा इसका tense क्या होगा, या सेंटेंस आएगा उसका tense क्या होगा, तो उसका tense होगा पास्ट। पास्ट यानी कि वर्ब का सेकंड फॉर्म, कौन सा? वर्ब का सेकंड फॉर्म। ठीक है, बात समझ में आ रही है। चलिए अब चलते हैं यहाँ से थोड़ा सा आगे, एक दो इनका एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग। तो इनका एक एग्जाम्पल लेते हैं, it is, it is, it is the high time, it is the high time, sorry, it is the high time, It is the high time I meet you, I meet you, ठीक है। आप यहाँ पे मीट लिखिए, हेल्प लिखिए, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई भी वर्ब लिखिए हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब देखिए आप इस क्वेश्चन को जैसे ही देखेंगे इसमें आपको इस सेंटेंस का मीनिंग क्या है, मीनिंग निकले नहीं निकले आपको इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। आप देखिए यहाँ पे इट इज़ मिला और यहाँ पे टाइम मिला, ठीक है। अब आगे आप वर्ब ढूंढिए, ये रहा वर्ब। अब यहाँ जो भी वर्ब आएगा उसका फॉर्म कौन सा होना चाहिए, सेकंड फॉर्म होना चाहिए। तो हेल्प में क्या कर देंगे, यहाँ ईडी लगा देंगे। मीट का क्या कर देंगे, मेट बना देंगे। यदि मीट रहेगा तो मेट, हेल्प रहेगा तो help, and so on. Clear. तो सिर्फ और सिर्फ पास्ट एंड डिफरेंट के इन्हीं सारे कॉन्सेप्ट पर बेस्ड आपके एसएससी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अब हम लोग सीधी बात करते हैं, सीधा चलते हैं हम लोग स्लाइड की तरफ और यहाँ पे आइए हम लोग कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करते हैं। यहाँ देखिए past and different, since it fall. अब ये देखिए यहाँ पे आप इस सिंस और फॉर को देख के घबरा मत जाइएगा। सेंटेंस के बिगिनिंग में यदि सिंस या फॉर लगा हुआ हो तो वो काम करेगा कंजक्शन का, किसका, कंजक्शन का काम करेगा, ठीक है। और यहाँ पे इसका मीनिंग से नहीं होता, जैसा कि आप परफेक्ट कंटिन्यूअस में पढ़ते आ रहे हैं। सिंस और फॉर, सिंस और फॉर का वहाँ पे मीनिंग क्या होता है, से होता है, ठीक है। वो वहाँ पे काम करता है प्रेपोजिशन का। लेकिन सिंस और फॉर का प्रयोग यदि किसी भी सेंटेंस के बिगिनिंग में किया गया हो तो इसका मीनिंग प्रेपोजिशन के रूप में नहीं बल्कि कंजक्शन के रूप में निकलता है। कंजक्शन के रूप में सिंस का मीनिंग होता है चूंकि, कंजक्शन के रूप में फॉर का मीनिंग होता है क्योंकि, क्या होता है, क्योंकि, बिकॉज ऑफ, ठीक है। चलिए, since it falls on the floor, जब से फ्लोर पर गिरा है, चूंकि जब से ये फ्लोर पर गिरा है, हर dog black Labrador gulped the biscuit down, ठीक है। अब देखिए जब से गिरा, जब गिरा तभी से उसका जो डॉग है, कौन सा डॉग है भाई, तो ब्लैक लेब्राडोर है, गल्प्ड। अब आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, यहाँ पे जो वर्ब आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे ये जो आपको वर्ब दिखाई दे रहा है ये कैसा है, पास्ट। मतलब चर्चा किसकी की जा रही है, पास्ट की। लेब्राडोर या जो भी डॉग है वो गिरा कब, पहले। तो पास्ट के संदर्भ में जो भी बात बतानी हो उसके लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, पास्ट एंड डिफरेंट। तो फॉल होता है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म क्या होता है, फेल। तो आंसर हमारा क्या बनेगा, सिंस इट फेल, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, यहाँ से हम लोग चलते हैं यहाँ से आगे अगले क्वेश्चन की तरफ। रणबीर कुड नॉट, देखिए ये कैन का पास्ट क्या होता है, कुड। कैन का पास्ट क्या होता है, कुड। तो आपको एक क्लू तो यहाँ पे मिल गया। अब देखिए कैन कुड के साथ किसी भी मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब के साथ, किसी भी मॉडल वर्ब के साथ, किसी भी मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब के साथ हमेशा और हमेशा कौन सा फॉर्म यूज किया जाता है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज किया जाता है। इसलिए यहाँ पे वेंट को हम लोग किसमें कन्वर्ट कर देंगे, गो में। सिंपली वेंट को किसमें कन्वर्ट कर देंगे, गो में, ठीक है। तो चलिए आगे देखें हमारा आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग।
ये कुछ और आगे क्वेश्चन है। मिस्टर राव आस्क्ड, ये देखिए आस्क किसमें आ गया, पास्ट में। अब ये देखिए ये चूंकि पास्ट में आ गया, सेंटेंस का पहला वर्ब पास्ट है, तो इसके बाद यहाँ विल आएगा क्या, नहीं आएगा। अब यदि विल का यूज किया गया हो तो विल का पास्ट क्या होता है, वुड होता है। विल का पास्ट क्या होता है, वुड। विल का पास्ट क्या होता है, वुड होता है। तो हम लोग इस विल को किसमें कन्वर्ट कर देंगे, विल को कन्वर्ट कर देंगे वुड में। किसमें, वुड में कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है। अब इससे रिलेटेड आप ऑप्शन ढूंढ लीजिए, if he will, if he will minded, तो हमारा आंसर बन गया ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, यहाँ से हम लोग एक और क्वेश्चन लगाते हैं, फिर हम लोग चलेंगे पास्ट कंटिन्यूअस एंड then हम लोग चलेंगे पास्ट परफेक्ट की तरफ। देखिए the balloon flew up as soon as, ये देखिए ये फ्लू कहाँ चला गया, पास्ट में, तो पहला वर्ब पास्ट, तो उसके बाद जितने वर्ब आएंगे सब क्या होंगे, पास्ट में रहेंगे। अब ये देखिए कटिंग की जगह हमें क्या यूज़ करना चाहिए, कट यूज़ करना चाहिए, कटिंग की जगह कट, ऑप्शन नंबर बी इस सेक्शन में एरर है, ठीक है। तो अब इस तरीके से आपने सीखा कि कैसे आपके, अ, SSC exam में पास्ट एंड डिफरेंट के रूल्स पर बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहाँ भी आप देखिए, आप इसको आसानी से पहचान सकते हैं। यहाँ देखिए वॉज पहला ही वर्ब है पास्ट में, तो अब इसके बाद जितने वर्ब आएंगे सबके सब कैसे होंगे, पास्ट में। देखिए जितने ऑप्शन हैं आपको यहाँ पे दिए हुए फिलर के, ये सारे के सारे हैं पास्ट में, ठीक है। तो अब इसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे भाई, तो हमें चाहिए पास्ट में। देखिए he was not ready at first to come with us, सबसे पहले या पहले पहले वो, आ, हम लोगों के साथ आने के लिए तैयार नहीं था, फॉर द पिकनिक, पिकनिक पर जाने के लिए। बट वी डैश हिम, लेकिन बाद में हम लोगों ने क्या किया, तो हम लोग उसको मना लिए होंगे, सहमत कर लिए होंगे। आइसोलेटेड मतलब अलग थलग कर देना, कंट्रोल मतलब नियंत्रित करना, कंसल्ट मतलब उससे संपर्क करना, परसुएट मतलब राजी करना, मनाना। तो बाद में हम लोगों ने क्या किया हुआ होगा उसका, हम लोग <clears throat> हम लोगों ने बाद में उसको परसुएट कर लिया होगा। आगे बढ़ते हैं, द माइग्रेंट सेड, ये देखिए ये सेड पास्ट में लगा हुआ है और इससे भी हमें कोई मतलब नहीं। ये देखिए डीड लगा हुआ है, डीड के साथ ये देखिए वर्ब का फोर्थ फॉर्म लगा हुआ है, तो डीड के साथ वर्ब का कौन सा फॉर्म आता है, वर्ब का सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट फॉर्म आता है। तो फर्स्ट फॉर्म से रिलेटेड होगा हमारा आंसर। हमारा आंसर क्या बनेगा, did not plan, that is option number C. तो यहाँ तक मैं आपने देखा कि आपके एसएससी प्रीवियस ईयर में पूछे गए जो क्वेश्चन है सिर्फ और सिर्फ उतने ही कॉन्सेप्ट पर पूछे जाते हैं जितना कि हमने आपको बताया, तो उससे ज़्यादा आपको कुछ करने की ज़रूरत भी नहीं है। ये सारे क्वेश्चन भी ऐसे ही हैं, इनका आंसर आप करेंगे कहाँ पे, कमेंट बॉक्स में। और भी ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हैं, इनका भी आंसर आप कहाँ करेंगे, कमेंट बॉक्स में करेंगे। यहाँ भी देखिए आपको क्या देखने को मिलता है, डीड के साथ कैरीज, कैरीज क्या है, वर्ब का फिफ्थ फॉर्म है, तो आप बाकी समझ गए होंगे क्या करना है इसमें।
यहाँ भी वही कुछ काम करना है, यहाँ भी देखिए वॉज लगा हुआ है, क्लू आपको गिवन है, तो इन सारे क्वेश्चन के आंसर आप कहाँ करेंगे, कमेंट बॉक्स में करेंगे, ठीक है। या बाकी जो भी आपको डाउट हो तो आप उसको कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं। डाउट सेशन है हमारा, डाउट कम्युनिटी भी है, वहाँ भी जाके आप अपने क्वेश्चन को क्रिएट कर सकते हैं, आंसर को फाइंड कर सकते हैं। आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल में आपको स्टूडेंट भी मिलेंगे, हम लोग भी मिलेंगे, तो आप वहाँ पे भी जाके अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। अब बारी है पास्ट कंटिन्यूअस की। तो पास्ट कंटिन्यूअस से क्वेश्चन न के बराबर पूछे जाते हैं, पास्ट कंटिन्यूअस से क्वेश्चन न के बराबर पूछे जाते हैं। फिर भी हम आपको थोड़ा बहुत बताते चले। सबसे पहले इनके स्ट्रक्चर को देख ले। पहला स्ट्रक्चर हम लोग तब यूज करते हैं जब सेंटेंस पॉजिटिव हो, दूसरा तब यूज करते हैं जब सेंटेंस नेगेटिव हो, तीसरा तब यूज करते हैं जब सेंटेंस इंटेरोगेटिव हो, चौथा तब यूज करते हैं जब सेंटेंस इंटेरोगेटिव बट नेगेटिव हो, पांचवा तब यूज करते हैं जब sentence W H interrogative but positive हो, और छठा और आखिरी फॉर्मेट इसका हम लोग तब यूज करते हैं जब सेंटेंस इंटेरोगेटिव बट सॉरी जब sentence W H interrogative but negative हो, ठीक है। आइए इन पर बेस्ड कुछ एग्जाम्पल्स ये रहे आपके सामने, आप इनको देख सकते हैं, इनको लिख भी सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ से आगे चलते हैं हम लेकर आपको पास्ट कंटिन्यूअस के रूल्स की तरफ। पास्ट कंटिन्यूअस का रूल क्या है, आइए सबसे पहले हम हम लोग इसकी चर्चा करते चलें। तो पास्ट कंटिन्यूअस का रूल सिंपल सा है। जैसे हमने आपको प्रेजेंट कंटिन्यूअस पढ़ाया था तो हमने आपको बताया था कि यदि किसी सेंटेंस में स्टिल लगा हुआ हो, सेंटेंस में करेंटली लगा हो, एट प्रेजेंट हो, प्रेजेंटली हो, दिस टाइम हो, नाउ हो, एटसेट्रा, ऐसे कोई भी टाइम इंडिकेटिंग वर्ड लगे हुए हों, तो उस सेंटेंस को हम लोग रखते हैं प्रेजेंट कंटिन्यूअस में। कहाँ पे रखते हैं? प्रेजेंट कंटिन्यूअस में रखते हैं। अब पास्ट कंटिन्यूअस में किस सेंटेंस को हम लोग रखेंगे? तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस इंडिकेटिंग कोई भी वर्ड लगा हुआ हो किसी भी सेंटेंस में और उसमें पास्ट इंडेफिनिट का कोई भी इंडिकेटिंग वर्ड लगा हुआ हो, यानी कि किसी भी सेंटेंस में हम बात करें, किसी भी सेंटेंस में कोई भी पास्ट पास्ट इंडिकेटिंग वर्ड लगा हो, पास्ट इंडिकेटिंग वर्ड लगा हुआ हो, पास्ट इंडिकेटिंग वर्ड लगा हुआ हो और उसके साथ ही साथ उसमें present present continuous indicating word indicating word लगे हुए हों, तो वो सेंटेंस कहाँ चला जाएगा? वही सेंटेंस चला जाएगा पास्ट कंटिन्यूअस में। कहाँ चला जाएगा? पास्ट कंटिन्यूअस में चला जाएगा, ठीक है। या सिंपली एक आपको पास्ट में चल रहे किसी भी घटना के बारे में बताना हो कि दो साल पहले हिंदुस्तान में ऐसा घटना चल रहा था, ठीक है, तो ऐसी बात को बताने के लिए भी हम लोग यूज करते हैं पास्ट कंटिन्यूअस। किसका यूज करते हैं? तो हम लोग यूज करते हैं पास्ट कंटिन्यूअस का, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं और सीधा चलते हैं हम लोग स्लाइड की तरफ। इससे ज़्यादा कुछ क्वेश्चन मिलता नहीं है, बड़े रेयर केस में इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए, I practised for the debate that is why I am late. मैं डिबेट की प्रैक्टिस कर रहा था इसीलिए मैं लेट हूँ। ठीक है, यहाँ पर रीज़न बताया जा रहा है। तो चूंकि पास्ट में ये काम चल रहा था, पास्ट में ये काम चल रहा था, तो ऐसी बात को बताने के लिए हम लोग यहाँ पे वर्ब का सेकंड फॉर्म यूज़ नहीं करेंगे, बल्कि हम लोग क्या यूज़ करेंगे, तो हम लोग यूज़ करेंगे वॉज वर के साथ वर्ब का फोर्थ फॉर्म, वॉज वर के साथ वर्ब का फोर्थ फॉर्म यूज़ करेंगे। अब आपको ये पता होना चाहिए कि आई के साथ हम लोग एम का यूज़ करते हैं, आई के साथ हम लोग डू का यूज़ करते हैं, आई के साथ हम लोग हैव का यूज़ करते हैं, फ्यूचर में आई के साथ हम लोग सेल का यूज़ करते हैं, लेकिन पास्ट में हम लोग आई के साथ वर का यूज़ नहीं करते, इसके साथ यूज़ करते हैं वॉज का। ठीक है, किसका यूज़ करते हैं, वर, हाँ, वॉज का यूज़ करते हैं। अब आप देख लीजिए यहाँ पे हैव है गलत हो गया, यहाँ नो सब्स्टिट्यूशन ये गलत हो गया, एम है ये गलत हो गया, एक ही ऑप्शन है option number A, option number A. ठीक है, चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं। एक और कॉन्सेप्ट जो हमने आपको पिछले क्लास में बताया था, वो कॉन्सेप्ट क्या था भाई, तो उसमें हमने आपको बताया था कि आपके पास्ट कंटिन्यूअस में जम के इसका यूज़ किया जाता है और इससे यदि क्वेश्चन पूछे जाएं तो इसमें आप देखेंगे वाइल का यूज़ दिखाई पड़ता है। हमने आपको पिछले क्लास में बताया था कि वाइल के बाद यदि कोई वर्ब आए, सेंटेंस आए, क्लॉज आए, यही हमने आपको बताया था, सेंटेंस आए या क्लॉज आए, तो सेंटेंस हो या क्लॉज हो इसमें कोई ना कोई वर्ब होगा। वाइल के बाद यहाँ जो भी सेंटेंस हम लोग यूज़ करते हैं या वर्ब यूज़ करते हैं उसको हम लोग रखते हैं फोर्थ फॉर्म में, दैट इज कंटिन्यूअस के फॉर्मेट में रखते हैं। जैसे जब मैं आपसे मिलने गया था तब आप कमरे में सो रहे थे, मैं आपसे मिलने गया था, पास्ट एंड डिफरेंट में रहेगा। आप क्या कर रहे थे, आप सो रहे थे, आपका ये काम सोने का काम क्या हो रहा था, चल रहा था, कंटिन्यू था, कंटिन्यू था, इसलिए रहेगा कंटिन्यूअस में। चूंकि पास्ट की घटना है और कंटिन्यू थी इसलिए वो सेंटेंस रखा जाएगा पास्ट कंटिन्यूअस में। ठीक है, बात समझ में आ रही है, तो इसका आप ध्यान रखेंगे। इस पर बेस्ड बहुत सारे क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलते हैं। इसके बाद यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ पे देखिए सिंपल सी बात है, यहाँ वॉज लगा हुआ है और यहाँ पे इज ट्रैकिंग है, तो इसको हम लोग किसमें कन्वर्ट कर दें, वॉज में। यहाँ देखिए वॉज ट्रैकिंग, तो आंसर क्या बना हमारा, ऑप्शन नंबर ए। ये भी आपके एसएससी प्रीवियस ईयर में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए वॉज सीइंग। अब जरा ध्यान दीजिए, हमने आपको बताया था कि सी में आईएनजी नहीं लगता, सी में आईएनजी नहीं लगता। तो ये देखिए ये है पास्ट कंटिन्यूअस में, अब इसको कहाँ चेंज करना होगा, पास्ट इंडिफिनिट में। तो हम लोग यहाँ क्या यूज़ करेंगे, सौ का यूज़ करेंगे। ठीक है, अब इससे रिलेटेड जरा ऑप्शन आप देख लीजिए, अगर सीइंग में कोई दिक्कत नहीं हो तो जरा ऑप्शन देख ले, सीइंग वाला कोई ऑप्शन है, वॉज सीइंग द चाइल्ड, हमारा आंसर क्या बन गया, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आगे बढ़े, तो इस तरीके से इन पर बेस्ड हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। यहाँ देखिए बड़ा सिंपल सा है, आप इन सारे क्वेश्चन का आंसर कहाँ करेंगे, कमेंट बॉक्स में करेंगे। अब हम लोग आते हैं पास्ट परफेक्ट की तरफ। सबसे पहले पास्ट परफेक्ट के ये जो स्ट्रक्चर है आप इनको नोट कर लें।
पास्ट परफेक्ट का ये जो स्ट्रक्चर है आप इनको नोट कर लीजिए। हम आपको बताते चले ये जो पहला फॉर्मेट है इसका यूज़ हम लोग कब करते हैं, जब सेंटेंस पॉजिटिव हो। दूसरा जो फॉर्मेट है इसका यूज़ हम लोग कब करते हैं, जब सेंटेंस नेगेटिव हो। तीसरा फॉर्मेट कब यूज़ करते हैं, जब सेंटेंस इंटरोगेटिव बट पॉजिटिव हो। चौथा फॉर्मेट हम लोग कब यूज़ करते हैं, जब सेंटेंस इंटरोगेटिव बट नेगेटिव हो। पांचवा फॉर्मेट हम लोग कब यूज़ करते हैं, जब sentence W H interrogative but positive हो। आखिरी यानी छठा फॉर्मेट हम लोग कब यूज करते हैं, जब sentence W H interrogative but negative हो, W H interrogative but negative हो। बात समझ में आ रही है? चलिए तो अब इन पर बेस्ड हम लोग कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। तो आइए अब इन एग्जाम्पल्स के बाद हम आपको लेकर चलते हैं ग्रामर के कॉन्सेप्ट की तरफ, इससे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, चलिए क्वेश्चन पूछने के पहले हम आपको एक दो क्वेश्चन ही दिखाते चलें। आप देख पा रहे हैं ये आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। ये भी कुछ क्वेश्चन आपको दिखाई पड़ते हैं। तो अब क्वेश्चन को सॉल्व करने के पहले आइए हम आपको लेकर चलते हैं स्लाइड की तरफ, सॉरी बोर्ड की तरफ, और बोर्ड पे हम कुछ कॉन्सेप्ट आपको सिखाते चलें, बताते चलें कैसे इनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और इनको समझने के लिए सबसे पहले हम आपको एक बचपन का एग्जाम्पल याद दिलाते हैं। आपने बचपन में पढ़ा था डॉक्टर के आने के पहले रोगी मर चुका था, ठीक है, आपने ऐसा पढ़ा था। आपने इसमें क्या पढ़ा था? आपने पढ़ा था the patient, the patient had died, had died before, before the doctor came, before the doctor came, आपने ऐसा पढ़ा था। The patient had died before the doctor came. आप इसको ऐसे भी बता सकते हैं या लिख सकते हैं कि रोगी के मरने के बाद डॉक्टर आया, ऐसा भी आप कह सकते हैं। तो देखिए बिफोर का मीनिंग क्या होता है? बिफोर का मीनिंग होता है पहले, बिफोर का मीनिंग क्या होता है पहले, आफ्टर का मीनिंग क्या होगा बाद में। ठीक है, अब आप जरा ध्यान दीजिए इसमें, ये देखिए डॉक्टर साहब आए कहाँ, पास्ट में, ये पेशेंट साहब गुजर गए कहाँ, पास्ट में। दोनों घटना किस में चल रही है? पास्ट में चल रही है। दोनों घटना किस में चल रही है? पास्ट में। ठीक है, अब इसको यदि हम दूसरे फॉर्मेट में लिख के दिखाना चाहते हैं, लिख ले तो थोड़ा सा समझना हम लोगों के लिए बेहतर होगा। जैसे the doctor, the doctor came after, after the patient, after the patient had, had died, after the patient had died. अब आप जरा ध्यान दीजिए यहाँ पे, इसमें हम लोगों को क्या देखने को मिल रहा है, क्या सीखने को मिल रहा है, क्या हो क्या रहा है सेंटेंस में भाई। आप देखिए यहाँ आफ्टर लग गया, यहाँ बिफोर लग गया। अब बिफोर के पहले और बाद में दोनों जो सेंटेंस लिखा हुआ है, इन दोनों सेंटेंस का tense क्या है? पास्ट।
नोटिस कीजिए, इस आफ्टर के पहले और बाद में दो सेंटेंस है, दोनों किसमें है? पास्ट में, ठीक है। तो अब यहाँ से कंक्लूजन ये निकलता है कि यदि कोई भी दो पास्ट का सेंटेंस एक साथ आए, सबसे अच्छी बात यह है कि आपके SSC exam में पास्ट परफेक्ट से जब भी कभी क्वेश्चन पूछा जाता है तो वो सिंगल सेंटेंस पर बेस्ड रेयर केस में होता है। मैक्सिमम केस में 90 टू 99% केस में ये डबल सेंटेंस पर ही होता है, ठीक है। और इसमें कई बार आफ्टर बिफोर का यूज़ किया गया होता है, कई बार आफ्टर बिफोर का यूज़ नहीं किया गया होता है, ठीक है। तो हम आपको दोनों ही पैटर्न में समझाने का प्रयास कर रहे हैं। आपको आफ्टर बिफोर का रूल याद रहे न रहे, आप क्वेश्चन हर बार बना सकें, हम इस तरीके से आपको समझाना, पढ़ाना और आगे बढ़ाना चाह रहे हैं। अब देखिए, आप सिंपली ध्यान देंगे, आफ्टर बिफोर आपको दिखाई दे या दिखाई न दे, दोनों ही परिस्थिति में आप देखेंगे कि यदि दो पास्ट का सेंटेंस, दो या दो से ज़्यादा पास्ट के सेंटेंस आपको एक साथ अपीयर हो, दिखाई कहीं भी सेंटेंस में पड़े, तो आप सिर्फ और सिर्फ एक बात ध्यान देना, दोनों सेंटेंस किसका होना चाहिए? पास्ट का। दोनों कैसा होना चाहिए? पास्ट का होना चाहिए, ठीक है। अब दोनों में दो सेंटेंस है, दोनों पास्ट का है, तो दोनों में एक एक वर्ब तो होगा। अब दोनों में जो काम, वर्ब का मतलब क्या है? क्रिया। क्रिया का मतलब क्या है? काम। दोनों में से जो काम पहले कंप्लीट हो गया होगा, हो चुका रहा होगा, जो काम पहले कंप्लीट हो गया था उसको बताने के लिए हम लोग यूज करेंगे पास्ट परफेक्ट, और जो काम बाद में हुआ था उसको बताने के लिए हम लोग यूज करेंगे पास्ट इंडेफिनिट। ध्यान दीजिए, फिर से रिपीट कर रहे हैं, ठीक है। यदि दो पास्ट के सेंटेंस एक साथ दिखाई पड़े तो दोनों में वो काम जो पहले हो गया था उसको बताने के लिए यूज करेंगे पास्ट परफेक्ट, और दोनों में से जो बाद में हुआ था उसको बताने के लिए यूज करेंगे पास्ट इंडेफिनिट। इस बात को ध्यान दीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख लीजिए, डॉक्टर आया, पेशेंट गुजर गया, मर गया। दोनों में से पहले कौन सा काम हुआ है? पहले पेशेंट का मरना, ठीक है। इसलिए पेशेंट का जो मरने वाला सेंटेंस है वो आप आफ्टर का यूज़ कीजिए, बिफोर का यूज़ कीजिए, या इन दोनों में से किसी का यूज़ मत कीजिए, सिंपली वहाँ कॉमा का यूज़ कर लीजिए। पेशेंट का मरने वाला जो सेंटेंस है, चाहे आप पहले लिखे या बाद में लिखे, वो हमेशा लिखा जाएगा पास्ट परफेक्ट में। डॉक्टर बाद में आया था, ये सेंटेंस आप पहले लिखे या बाद में लिखे, कहीं भी लिखे, वो लिखा जाएगा पास्ट इंडिफिनिट में। बात समझ में आया? एक और एग्जाम्पल, एक और example, Gauri, Gauri told me his name, his name after, after he left, After he left. अब आप जरा यहाँ ध्यान दीजिए क्या क्या हो रहा है इस सेंटेंस में, चर्चा करते चले हम लोग। देखिए गौरी बताई, क्या बताई भाई, उसका नाम बताई और वो चला गया, दो काम हुआ। ये देखिए ये भी पास्ट में और ये भी पास्ट में। अब देखिए इस सेंटेंस में यहाँ पे दो सेंटेंस एक साथ यूज किए गए हैं, दोनों सेंटेंस का जो tense है वो क्या है, पास्ट है। अब आप दोनों में से चेक कीजिए कौन सा काम पहले हुआ। गौरी पहले उस लड़के का नाम बता दी कि वो लड़का पहले चला गया, ठीक है, तो वो लड़का पहले चला गया, उसके जाने के बाद गौरी ने उसका नाम बताया है। चूंकि ये काम पहले हो रहा है इसलिए यहाँ पे ही लेफ्ट गलत हो गया, हमें लिखना होगा ही हैड लेफ्ट। क्या लिखना होगा, ही हैड लेफ्ट लिखना होगा। बात समझ में आ रही है, ठीक है। चलिए, तो इस तरीके से आपके पास्ट परफेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, आपको दिखाई पड़ते हैं। अब एक और बात, हम पहले ही आपको वर्ब ऑफ परसेप्शन पढ़ा चुके हैं, स्टेटिव वर्ब हम आपको पहले पढ़ा चुके हैं, ठीक है। तो यदि पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस का कोई भी सेंटेंस हो और उसमें स्टेटिव वर्ब का यूज़ किया गया हो तो हम लोग उसको चेंज कर लेंगे, सिंस और फॉर रहेगा सेंटेंस में, लेकिन वो सेंटेंस कहाँ रखा जाएगा, तो वो <coughs> वो सेंटेंस कहाँ रखा जाएगा, वो रखा जाएगा पास्ट परफेक्ट में। तो उसको देख के घबराना नहीं। अब सीधा हम लोग चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। भाषणबाजी बहुत हो गई, अब चलते हैं हम लोग क्वेश्चन की तरफ। तो ये रहा आपका question, Lavanya was happy to see that the tree they had, देखिए they had planted, उन लोगों ने जो पेड़ लगाया था, the previous year, पिछले साल जो लगाया था, हैज़ ग्रो क्वाइट टॉलर। अब देखिए ये पहला ही सेंटेंस, इसमें अगर आप कोई भी कॉन्सेप्ट आपका दिमाग काम नहीं कर रहा हो तो आप सिंपली देखिए ये पास्ट में, ये पास्ट में, तो ये प्रेजेंट में होगा नहीं, ठीक है, ये भी प्रेजेंट में नहीं होगा। अब आप ऑप्शन चेक कर लीजिए, ये देखिए हैड के साथ ग्रो आएगा नहीं, हैड के साथ वर्ब का क्या आता है, वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है, तो या तो ये होगा या तो ये होगा, ये होगा नहीं, क्योंकि हैज़ के साथ ग्रो आता नहीं है। क्यों नहीं आएगा भाई, तो हैज़ के साथ यदि ग्रो है तो ग्रो क्या है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, और हैज़ हैव हैड या हैविंग के साथ क्या आता है, वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है। तो अब इन्हीं दोनों में से कोई एक हो सकता है। अब यहाँ जरा देखिए ये क्या लिखा हुआ है, टॉलर, क्या लिखा हुआ है, टॉलर। तो टॉलर कॉम्परेटिव डिग्री है, कॉम्परेटिव डिग्री का हम लोग यूज़ तभी और सिर्फ तभी करेंगे जब किसी दो की चर्चा करनी हो। टॉलेस्ट का यूज़ हम लोग कब करेंगे, जब सबसे लंबा की बात करें, दो से ज़्यादा में से किसी एक को सबसे ज़्यादा लंबा बताना हो। और टॉल की बात हम लोग कभी भी कर सकते हैं। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, करेक्ट आंसर क्या बना, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ देखिए, many attempts has been made to climb the Everest before Tenzing and Hillary succeeded. ये देखिए यहाँ पे आपको बिफोर मिल गया, बिफोर को देख के आप घबराइए मत, बल्कि सीख ले लीजिए। ये सक्सीडेड, ये पास्ट में है सर, वो आपका सेकंड फॉर्म, ठीक है। अब देखिए सफल होने के पहले एवरेस्ट पर चढ़ने का कई प्रयास उन लोगों ने किया था। प्रयास पहले हुआ कि सफल पहले हुए, प्रयास पहले हुआ या सफल पहले हुए, तो पहले प्रयास किए होंगे।
ठीक है, तो ये वाला सेंटेंस किसमें चला जाएगा, पास्ट परफेक्ट में। पास्ट परफेक्ट यानी हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। अब देख लीजिए हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट, यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन में। यहाँ देखिए Hari left the house before. अब ये देखिए काफ़ी आसान सा क्वेश्चन है, ऊपर वाला नीचे वाले को जरा देख ले, यहाँ भी बिफोर आपको दिखाई दिया और बिफोर के बाद देखिए before the audience dispersed, sorry ये ऑडियंस क्या हो गया, डिस्पर्स्ड, ये क्या हो गया, वर्ब का सेकंड फॉर्म। तो ये कहाँ चला जाएगा, वर्ब के थर्ड फॉर्म में। अभी देखिए हेड के साथ सैंग होगा क्या, हेड के साथ क्या आएगा, वर्ब का थर्ड फॉर्म। और ये कौन सा फॉर्म है, सेकंड फॉर्म है। सैंग कौन सा फॉर्म है, second form, sing sang sung, तो संग वाला आंसर आएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, आप देख पा रहे हैं कितना आसान क्वेश्चन पूछा जाता है आपके एग्जाम में और कितने आसानी से आप ऐसे सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अभी देखिए आफ्टर दिखाई दिया। अब यहाँ देख लीजिए ऊपर वाले क्वेश्चन में ही is ill for a week when his brother came, जब उसका भाई आया तो उसके पहले वो बीमार रहा था या रहा होगा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को आप खुद से बना सकते हैं क्योंकि इसके पहले के सारे कॉन्सेप्ट हमने आपको बता रखे हैं। ये क्वेश्चन बनाते हैं हम लोग सीजीएल 2020 का। Raman putted the vegetables in the frying pan and after adding some water closed the lid. अब देखिए ये आफ्टर लगा हुआ है, ये क्लोज्ड लगा हुआ है, ये क्लोज्ड वर्ब का सेकंड फॉर्म। ठीक है, तो अब बताइए हम लोग क्या करें। ये देखिए पुटेड, सबसे पहले पुट, ये देखिए ध्यान दीजिए वर्ब का, सॉरी tense का जो फर्स्ट लेक्चर हम आपको पढ़ा रहे थे, तो tense के फर्स्ट लेक्चर में ही हमने आपको कुछ ऐसे फॉर्म्स ऑफ वर्ब को दिखाया था, बताया था, समझाया था, जिसके तीनों ही फॉर्म सेम होते हैं और उसी में से एक ये भी है पुट, पुट एंड पुट। इसका सेकंड या थर्ड फॉर्म ईडी लगा के नहीं बनता है, तो सबसे पहले ये पुटेड गलत हो गया, तो यही था हमारा करेक्ट आंसर। तो सबसे पहले पुटेड को क्या बनाना होगा, पुट बनाना होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग। तो ऐसे ये ढेर सारे क्वेश्चन हैं जिसको आप बना सकते हैं, तो इन सारे क्वेश्चन को आप नोट कर लीजिए या इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इन सारे क्वेश्चन का आंसर आप कहाँ करेंगे, तो आप करेंगे हमारे कमेंट बॉक्स में। अब सिंपली हम आपको लेकर चलते हैं कहाँ पे, तो परफेक्ट कंटिन्यूअस में। कहाँ लेकर चलेंगे हम आपको, परफेक्ट कंटिन्यूअस में। ये सारे आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं और कुछ मॉडल क्वेश्चंस भी हैं जिसको हम लोगों ने फ्रेम किया है। अब यहाँ पे चलते हैं perfect continuous, past perfect continuous. इसका ये स्ट्रक्चर है। स्ट्रक्चर नंबर वन का यूज़ हम लोग तब करते हैं जब सेंटेंस पॉजिटिव हो। स्ट्रक्चर नंबर टू का यूज़ हम लोग तब करते हैं जब सेंटेंस नेगेटिव हो। स्ट्रक्चर नंबर थ्री का यूज़ हम लोग तब करते हैं जब सेंटेंस इंटेरोगेटिव हो बट पॉजिटिव हो। चौथे स्ट्रक्चर का यूज़ हम लोग तब करते हैं जब सेंटेंस इंटेरोगेटिव हो बट नेगेटिव हो। पांचवें स्ट्रक्चर का यूज हम लोग तब करते हैं जब sentence W H interrogative but positive हो। छठे स्ट्रक्चर का यूज हम लोग तब करते हैं जब sentence W H interrogative but negative हो। ठीक है, तो आइए इन सारे स्ट्रक्चर को आप नोट डाउन कर लें और इसके बाद हम आपको लेकर चलते हैं इन सारे स्ट्रक्चर पर बेस्ड कुछ एग्जाम्पल्स की तरफ। तो ये रहे सेंटेंस पर बेस्ड कुछ एग्जाम्पल जो पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस के स्ट्रक्चर पर बेस्ड है। ठीक है, अब इनके बाद हम आपको लेकर चलेंगे क्वेश्चन की तरफ। तो इनमें अलग से कुछ भी कॉन्सेप्ट नहीं पूछा जाता। जो कॉन्सेप्ट था प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस का, सिंस फॉर का, वही सिंस फॉर से रिलेटेड यहाँ भी पूछा जाता है। अब वहाँ पे यदि कोई काम प्रेजेंट में चल रहा है तो उसके लिए यूज़ हम लोग करते थे प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस। और, और यदि कोई काम पास्ट में किसी भी समय शुरू होके लगातार चलता रहा हो, ठीक है, टाइम इंडिकेटिंग वर्ड गिवन हो, यानी पास्ट कंटिन्यूअस का कोई भी सेंटेंस हो, उसमें जैसे ही टाइम इंडिकेटिंग वर्ड इंक्लूड हो जाए तो वही सेंटेंस कहाँ चला जाता है, वही सेंटेंस आपको दिखाई पड़ता है कहाँ पे, तो पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में। ठीक है, तो वंस अगेन वही बात है कि या तो had plus been plus verb के फोर्थ फॉर्म यानी पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस के स्ट्रक्चर में एरर पूछा जाएगा या सिंस फॉर्म में एरर पूछा जाएगा। इन दो सेक्शन में यदि कोई एरर नहीं है then the sentence is correct, इसमें कहीं कोई गलती नहीं है। ठीक है, आइए क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे सॉल्व करना शुरू करते हैं। माय डॉक्टर न्यू, देखिए ये पास्ट एंड डिफरेंट हो गया सर। ठीक है, दैट आई वुड, देखिए आई के बाद वुड, ये भी पास्ट में। Eventually recover and do, and do. अब देखिए आप में से कुछ बच्चों के मन में ख्याल आएगा सर यहाँ पे डू के जगह ना डिड होना चाहिए था। भाई अब आप जरा यहाँ पे ध्यान दीजिए, ये वुड, ठीक है, वुड के बाद ये रिकवर, ये क्या है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, ये डू क्या है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। तो अभी अभी आज ही के क्लास में हमने थोड़ी देर पहले आपको बताया था, कोई भी मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब हो, कोई भी मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब हो, इसके बाद यदि वर्ब कोई भी मेन वर्ब आए तो वो अपने फर्स्ट फॉर्म में होता है। इसलिए रिकवर भी सही है, रिकवर का रिकवर नहीं होगा, डू भी सही है, उसका भी डिड नहीं होगा। आगे बढ़ते the kind of work I would be doing before, I would be doing before. अब जरा इसका आंसर हम लोग ढूंढें क्या बनना चाहिए। आंसर क्या बनेगा इसका, आई वुड बी डूइंग। तो यहाँ देखिए ये बी ई बी, ये बी ई बी के बाद कौन सा फॉर्म आता है हमने आपको पहले से बता रखा है। तो किसी भी बी ई बी के बाद वर्ब का कौन सा फॉर्म आता है, थर्ड फॉर्म आता है। इसका यूज़ कहाँ करते हैं हम लोग, तो इसका यूज़ हम लोग करते हैं परफेक्ट कंटिन्यूअस में। कहाँ यूज़ करते हैं, परफेक्ट, सॉरी, इस B E B plus verb के थर्ड फॉर्म का यूज़ हम लोग कहाँ पे करते हैं, तो हम लोग यूज़ करते हैं पैसिव में। कहाँ पे यूज़ करते हैं, पैसिव में। अब आप जरा ऑप्शन की तरफ चलें, would have been doing, would have been doing में भी ये हो सकता है। नेक्स्ट हैड बीन डूइंग, चौथा, तीसरा ऑप्शन है नो इंप्रूवमेंट और चौथा ऑप्शन है वुड हैव डन। सेंटेंस को एक बार फिर से पढ़ लीजिए मीनिंग के तरीके से, इसका मीनिंग जरा हम लोग डिराइव कर लें। माय डॉक्टर न्यू, मेरा जो डॉक्टर था वो जानता था, क्या जानता था भाई, that I would eventually recover, कि मैं अंततः ठीक हो जाऊंगा, रिकवर कर लूँगा, and do the kind of work, और मैं वो काम कर लूँगा। I would be doing before, जैसा कि मैं पहले किया करता था, किया करता था, ठीक है, आई हैड बीन डूइंग, तो यहाँ पे हो जाएगा option number B, had been doing, ठीक है, जैसा कि मैं, जैसा कि मैं पहले किया करता था।
नेक्स्ट आगे बढ़े यहाँ से हम लोग अगले क्वेश्चन में। Rahul has lived in Delhi for three years when his parents came. अब आप यहाँ पे कुछ मत कीजिए, सिंपली देखिए यहाँ पे केम क्या है, वर्ब का सेकंड फॉर्म, यानी ये हो गया पास्ट में। अब यहाँ देखिए ये टाइम इंडिकेटिंग वर्ड लगा हुआ है थ्री इयर्स, ये ईयर्स क्या है, कॉमन नाउन, कॉमन नाउन है तो यहाँ क्या लगेगा फॉर, ये पार्ट करेक्ट हो गया। अब चूंकि चर्चा हो रही है पास्ट की, इसलिए हम क्या यूज़ करेंगे, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस का यूज़ करेंगे, तो हैज़ लिव्ड क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। अब आप आइए इसके जगह पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस ढूंढिए, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस क्या है, हैड बीन लिविंग, क्या है, हैड बीन लिविंग। और similarly the battle had been raging for some time, जो बैटल था वो बढ़ रहा था कुछ समय से, तो यहाँ पे हैड बीन रेजिंग, ठीक है, इसमें कहीं किसी एरर की गुंजाइश ही नहीं है, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, आपको लेकर चलते हैं थोड़ा सा आगे। यहाँ पे आपको कुछ क्वेश्चन दिखाई दे रहे हैं, इसको भी आइए हम लोग सॉल्व करते चले फटाफट। शुरुआत करते हैं सेकंड क्वेश्चन से। She was walking for hours when she suddenly noticed. ये देखिए नोटिस्ड कहाँ चला गया, पास्ट में, तो ये वॉज वॉकिंग ये दिख रहा है पास्ट कंटिन्यूअस में, और यहाँ पे आवर्स टाइम इंडिकेटिंग वर्ड इसके पहले लगा हुआ है फॉर, ये पार्ट करेक्ट है, ठीक है। अब यहाँ वॉज वॉकिंग की जगह क्या हो जाएगा, हैड बीन वॉकिंग, क्या होगा, हैड बीन वॉकिंग। तो इस क्वेश्चन नंबर टू में वॉज वॉकिंग की जगह हम लोग क्या लिखेंगे, had been walking, had been walking, had been walking. ठीक है, बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ चले हम लोग, चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। Our new neighbours had been living in Arizona since ten years. देखिए ये टेन ईयर्स, अब यहाँ पे नोटिस कीजिए ये टेन ईयर्स, ये हैड बीन लिविंग, तो हैड बीन लिविंग तो करेक्ट है। अब ये देखिए टेन ईयर्स के साथ क्या लगा है, सिंस लगा है, तो हमने आपको क्या बताया था, अब सबसे पहले ये ईयर क्या है, कॉमन नाउन, कॉमन नाउन है तो क्या लगेगा, सिंस लगेगा, नहीं लगेगा। यहाँ क्या लगाएंगे हम लोग, तो हम लोग यूज करेंगे इसमें फॉर। अब चलते हैं जरा ऊपर वाले क्वेश्चन की तरफ। Man who had been run over by some vehicles had lain there for more than one day. ठीक है, तो अब इस क्वेश्चन का आंसर हम छोड़ते हैं आपके भरोसे। ये काफ़ी आसान सा क्वेश्चन है, इसमें आप ज़रा देख लीजिएगा वर्ब का जो फॉर्म हमने आपको tense के फर्स्ट पार्ट में बताया था उसमें, या आप पहले से जानते भी होंगे। ये जो ले होता है और लाई होता है, इसमें क्या डिफरेंस होता है, ठीक है, ये इसी डिफरेंस पर बेस्ड क्वेश्चन है, तो आपके लिए ये क्वेश्चन इंटेंशनली हम जानबूझकर छोड़ रहे हैं ताकि आप इस क्वेश्चन में थोड़ा सा मेहनत कीजिए। ठीक है, लाई का एक मीनिंग होता है झूठ बोलना, लाई का दूसरा मीनिंग होता है लेटे रहना, पड़े रहना। ठीक है, और ले का मतलब रखा होना, पड़ा होना। ठीक है, तो इसको थोड़ा सा आप देख लेंगे इसके फॉर्म को, और उसके बाद आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ठीक है, वरना मेरे लिए तो आसान है, हम एक मिनट में बता के इसको निकल सकते हैं।
ठीक, अब यहाँ पे ये जो रिमेनिंग क्वेश्चंस हैं इनका आप स्क्रीनशॉट ले लें और इन सारे क्वेश्चन का आंसर आप कहाँ करेंगे, तो आप करेंगे कमेंट बॉक्स में। ठीक है, ये सारे क्वेश्चन आपके होमवर्क के तौर पे हम आपके लिए छोड़ रहे हैं। अब आज के क्लास को हम लोग यहीं पे कंक्लूड करना चाहेंगे। अब यहाँ से हम चलेंगे फ्यूचर की तरफ। तो अगले क्लास में हम आपको पढ़ाएंगे फ्यूचर, और फ्यूचर में हम आपको पढ़ाएंगे फ्यूचर इंडिफिनिट, जिससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। और फिर उसके बाद हम आपको लेकर चलेंगे conditional sentense की तरफ, जिससे मैक्सिमम टाइम आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो आज के क्लास को हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं, यहीं पे विराम देते हैं आज के क्लास को। आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, सत श्री अकाल।